इंडिया गड़ बंदन से एक के बाद एक दल किनारा कर रहे थे सबसे पहले मम्ता बंदर जी ने पश्चिप बंगाल में अकेले चुनाव लड़ने का एलान कर दिया तो इसके कुछी दिन के भीतर गड़ बंदन की इस कवायत के सुतरधार नितीश कुमार एंडिये के पाले में चले गया बंगाल और बिहारमेन जटकों से कॉंग्रेस और गड़ बंदन उभर ही पाये थे कि उत्तरध प्रतेश में राष्टी लोग दल भी भारती जनता पार्टी के साथ हो लिया एक के बाद एक पार्टिया गड़ बंदन छोड़ कर जा रही थी और दिल्ली से पंजाब और उत्तरप्रतेश तक सीड बठवारे के उलजे गरित के लिए सियासी दल कॉंग्रेस को आखे दिखा रहे थे इंडिया गड़ बंदन के भविश और इसकी तस्वीर को लेकर बाते शुरू हो गई थी लेकिन अब यूपी महराष्ट और दिल्ली और पश्चिम बंगाल तक से कॉंग्रेस और निया गड़ बंदन के लिए आकिरकार खबर अच्छी आना आने लगी है उत्तरप्रदेश में प्रियंका गांधी की सकरीता के बाद कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी के साथ सीट शेरिंग का अपचारिक अलान हो गया है वहीं महराष्ट में भी बात बंती नजर आ रही है सबसे पहले बात यूपी की कर लेते हैं जहां सपा कॉंग्रेस के बीच शेरिंग का अलान भी हो चुका है लोगसबा चुनाव के लिए एहम 80 सीटों वाले यूपी के एक समय सपा और कॉंग्रेस के बीच शेरिंग को लेकर बाचित बंद होने की खबरे आने लगी थी लेकिन अखले शादों ने कॉंग्रेस को 17 सीट का फाइनल आफर देने के साथी ये दो टूक कह दिया है कि इससे अधिक सीटे नहीं दे सकते हैं यूपी कॉंग्रेस के निताब बलिया, बिजनौर और मुरादाबा समेथ करीम 21 सीटों की मांक पर अड़े थे दोनों दलों के बीच बाच्चीत की गाड़ी जब पटरी से उतरती लगी तब सपा ने पाच उमिद्वारों की 30 लिस्ट भी जारी कर दी इस लिस्ट में वारणसी की सीट से उमिद्वार का नाम भी था जहां से पियम मोधी खिलाफ कॉंग्रेस के प्रदेश अड़ेक्ष अजयराय लड़ने की बात कर रहे थे और वहीं सपा के वारणसी से उमिद्वार घुशित करने को कॉंग्रेस के लिए सक्त संदेश दिखा गया बाद विग्रती देख यूपी कॉंग्रेस की प्रभारी रह चुकी प्रियंका गांधी वाडरा ने मोचा समाल लिया प्रियंका ने अखिलेश से बात की और इसके बाद कॉंग्रेस के रुक में नर्मी आई कॉंग्रेस ने चार और सीटों की जित छोड़ दी और फिर सपा के प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम यूपी कॉंग्रेस के अध्यक्च अजैराय और यूपी कॉंग्रेस के प्रभारी अभिनाश पांडे ने एक साजा प्रेस कांफर्स कर सीट शेरिंग के फॉर्मले का अफचारिक अलान कर दिया यूपी में सीट शेरिंग को लेकर अफचारिक अलान के बाद अब दूसरे राजों में भी इसे लेकर बातचीत की गाड़ी ना सिर्पटरी पर लौट आई है बलकि अंजाम की ओर भी पौस्ती जा रही है मरास्ट में भी राहूल गांधी की सक्रिता के बाद अब सीटों को लेकर जल्द ऐलान की संभाव नयज़त आई जा रही है राहूल ने पहले शरत पवार से फोन पर बात चीत की उसके अगले ही दिन शिवसेना यूबीटी अदक्ष उदव ठाकरे से भी फोन पर बात की हलकि कहा ये भी जा रहा है कि 48 सीटों वाले महरास्ट की 40 सीटों पर करीब गरीब सहमती बन चुकी है अब बात 8 सीटों परट की हुई है जिन सीटों का गडित इंडिया गडबंतन अभी तक सुलजहा नहीं पाया है उनमें राम टेक, हिगोली, जालना, मुंबई नौर्थ, वेस्ट, मुंबई, साउथ सेंटरल, शिर्डी, विवन्डी और वर्धा शामील है इन सीटों के लिए कॉंग्रेंस और शिफसेना, यूबिटी, दोनों ही दल दावेदारी कर रहे हैं इंडिया गडबंदन में शामील नेता ये दावे कर रहे हैं कि सीटों का गडित अगली बैठक में सुलजहा लिया जाएगा वही दिल्ली में भी केश जीवाल के अवास पर आप और कॉंग्रेस नेताओ की बैठक कुई जिसमें दोनों ही दलों के बीच चार और तीन के जादोई फॉर्मले पर करीब करीब सहमती बन जाने की बास सामने आई है हलाकि दिल्ली के में एक सीट पर पेश फसा है दोनों ही पाटियां चार सीटों पर चुनाव लड़ना चाती है और सब यह नेताओ बंगाल की बाद कर ले तो बंगाल की मुखिया ममता बनरजी ने सबसे पहले अकेले चुनाव लडने का एमालान कर दिया आयातरा बंगाल में प्रवेश करने वाली थी मंता ने दो टुक कहा था कि हम कॉंग्रेस को दो सीटे देने के लिए तयार है लेकिन ये प्रस्ताव उन्हें मंजूर नहीं है अब ख़बर ये है कि TNC ने फिर से कॉंग्रेस को दो सीट की पेशकस करते हुए सीट शेरिंग को लेकर बातचीत का प्रस्ताव दिया है TNC बंगाल में दो सीट देने के लिए तयार है और मेगाले की तुरा और असम में एक सीट मांग भी रही है कॉंग्रेस पश्रिम बंगाल में अधिक सीट चाती है और तुरा सीट देने के लिए भी तयार नहीं है बंगाल में सीट शेरिंग को लेकर के समझोता होगा या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा और इसके लावा आपको बता दे कि जिस तरह से छेतरी पार्टियों को साधरे में इंडिया गड़भंदन खास्तोर से कॉंग्रेस जुट चुकी है अब सवाल ये होगा कि संपूर जितनी भी लोग सवाज सीट है इसको लेकर के चुनाव के अलान से पहले पूरा फार्मला तै हो जाता है या चुनाव के अलान के बाद भी ये कबायत चलती रहती है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा फिलाल अभी कितना ही देश दुनिया के तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रही है नभारा टैंस आनलाइन के साथ नमस्कार